ये थ्योरम 10.5 की समरी है रिवाइज करने के लिए। डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन की अलग वीडियो है, वो देखिए। हमें प्रूव करना है कि एक सर्कल पास करता है तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट से। मैं यहाँ पे P, Q और R तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट्स मान लेता हूँ। construction करता हूँ। ए बी बनाता हूँ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पी क्यू का, सी डी बनाता हूँ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर क्यू आर का, और ये दोनों मीट करते हैं पॉइंट ओ में। यहाँ पे दिखाता हूँ कि ये दोनों लाइंस मीट करेंगे। अब मैं प्रूव करूँगा कि OP, OQ और OR ये तीनों इक्वल हैं। ये करने के लिए मैं इन दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करता हूँ। ये साइड PM, ये वाला एंगल 90 और ये कॉमन साइड से एस ए एस कॉन्ग्रुएंट से ये दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो जाएँगे। तो मेरा OP और OQ इक्वल हो जाएगा बाय CPCT। सिमिलरली OQ और OR इक्वल हो जाएगा, यानी OP, OQ और OR ये तीनों इक्वल हो गए। अब मैं इन तीनों साइड्स को मान लेता हूँ R। O को सेंटर, R को रेडियस मान के एक सर्कल बनाऊँ तो ये कुछ ऐसा बनेगा, यानी PQR से एक सर्कल पास करता है। अब हमें प्रूव करना है कि सिर्फ एक सर्कल पास करता है, यानी only one circle passes through. ये करने के लिए मैं यहाँ पे एक और सर्कल मानता हूँ ग्रीन वाला, जिसका सेंटर है O डैश, रेडियस है R dash. Point O dash से एक परपेंडिकुलर मारता हूँ PQ पे। अब यहाँ पे O डैश M डैश ये परपेंडिकुलर है PQ के, और OM ये भी परपेंडिकुलर है PQ के। इसका मतलब ये दोनों लाइंस पैरेलल होंगी, क्योंकि ये दोनों परपेंडिकुलर हैं सेम लाइन के। Perpendicular to the same line are parallel to each other. और यहाँ पे मुझे एक प्रॉपर्टी पता है, perpendicular from centre to a chord bisects the chord, यानी अगर सेंटर O डैश से परपेंडिकुलर मारूं तो मेरा पी एम डैश और एम डैश क्यू ये इक्वल होगा, यानी मेरा एम डैश हो जाएगा mid point of P Q.
इसका मतलब ओ डैश एम डैश हो जाएगा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पी क्यू का। लेकिन एक लाइन का तो सिर्फ एक ही परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होता है और हमें पता है कि ओ एम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है पी क्यू का, क्योंकि हमने अज्यूम किया था ये। क्योंकि एक लाइन का एक ही परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो सकता है, इसका मतलब ये जो ओ डैश एम डैश है ये एक्चुअल में ओ एम ही है, यानी ओ डैश और ओ कोइंसाइड करते हैं। इसका मतलब कि मेरा एक ही सर्कल पास करेगा इन तीनों पॉइंट से, पी, क्यू और आर से।